हाँ जी, तो अब बात करते हैं आपके एग्जाम्स को लेकर करके। आपके एग्जाम में अब 20 दिन के आसपास का समय बचा हुआ है। अब वो समय बचा हुआ है जहां पर आप एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ करके ही पास हो सकते हैं। इसलिए आज के सेशन में मैं आपके लिए लेकर के आया हूं most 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 important questions. देखिएगा, जो क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं ये आपको पेपर में सिर्फ पास ही नहीं करवाएगी बल्कि अच्छे स्कोर आपको दिलवा देगी। ठीक है, तो इन क्वेश्चंस को आपको इंपॉर्टेंस देना है, इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है। क्वेश्चंस आपके सामने आपके स्क्रीन पर मैं चैप्टर वाइज आपको शेयर कर रहा हूं। देखिएगा, सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहां पर चैप्टर नंबर वन की, कि चैप्टर नंबर वन में किन किन क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है। तो चैप्टर नंबर वन में explain the concept of opportunity cost and discuss how it's relates to the problem of the choice between the alternatives. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में पहले आ चुका है। ठीक है, उसके बाद write a short note on production possibility curve, how does it help in understanding the centre problem. ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा, एक बड़े नंबर में आपको देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन। दूसरी बात, how is the production possibility curve used to explain the concept of the scarcity. ये तीन क्वेश्चन आपके पास में है और इसी क्वेश्चन को इस इस तरीके से हम यहां पर बोलते हैं। तो ये तीन क्वेश्चन चैप्टर नंबर वन के लिए आप अपने पास में तैयार रख लीजिएगा। अगर आप कर रहे हैं, सीधा आपको इन तीनों में से एक सवाल आपको दिख जाएगा, एक सवाल पक्का होगा पेपर में। ये कोई चॉइस में नहीं है कि ये चैप्टर से नहीं उस चैप्टर से आ जाएगा, इस तीन में से एक सवाल आएगा, ये ध्यान रखना। क्लियर है? पहला क्वेश्चन आपका मोस्ट वेलकम ऐसा करेगा, ये होगा पहला क्वेश्चन आपका, इन तीनों में से एक क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर वन आपके क्वेश्चन नंबर पेपर पे। ठीक है जी, अब बात करते हैं हम स्टेट, अब बात करते हैं डिमांड एंड सप्लाई में। तो state and explain the law of demand, why does the demand curve slope downward to right. ये मैंने आपको ये पढ़ा दिया, चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो गया है, वो तीनों क्वेश्चन में करवा चुका हूं मैं आपको। ठीक है, क्लियर है। अब यहां पर देखिएगा, लॉ ऑफ डिमांड तो आप जनरली पहले से भी जानते हैं, बट वो क्यों ऐसा होता है, उसके पीछे रीजन क्या है, ये एक नई बात है आपके लिए, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। Change in demand and change in quantity demanded, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। Change in supply and change in quantity supply, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। लेकिन कुछ ऊपर नीचे अगर हो जाए, जैसे राइटवर्ड शिफ्ट क्या होता है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट क्या होता है, डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड क्या होता है, डिटर्मिनेंट्स सप्लाई क्या होता है, इसको भी मैंने ऑलरेडी पढ़ा लिया है। इस बात का ध्यान रखना है। इस चैप्टर में थोड़ा सा मैं ये नहीं कह सकता, इसमें तो मैं गारंटी के साथ में आपको ये बात कह रहा हूं कि most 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 important question paper में आएगा, और इसमें इन तीन क्वेश्चनों के चांसेस ज्यादा हैं। ठीक है, लेकिन इसको हट करके भी सवाल आ सकते हैं, rightward shift demand, leftward shift in demand, determinants of demand and determinants of supply, ये चीजें भी इंपॉर्टेंस महत्व रखती हैं। ये बातें मैं जो कह रहा हूं ये रिकॉर्डेड रहेंगी, यूट्यूब पर रहेंगी। जिस दिन पेपर आएगा उस दिन मैं क्लिप चलाऊंगा, इन्हीं चीजों को मैं चलाऊंगा। क्लियर है? आप ध्यान रखिएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। ये बात चल रही है आज की डेट पे सोलह नवंबर की मैं बात कर रहा हूं, आज सोलह नवंबर है। ठीक है, और सिक्सटीन ऑफ नवंबर की बात कर रहा हूं मैं। पेपर जिस दिन होगा उस दिन शाम को आपके साथ मुलाकात करूंगा इन्हीं क्लिप के साथ में। ठीक है, अब बात करते हैं यहां पर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में, what is the price elasticity of demand, discuss the determinants of elasticity of demand. ठीक है, ये question, why is the sign of the price elasticity of demand is the negative, by using the example explain the total outlet method और define the concept of the income elasticity method. लेकिन इसकी जगह पर मैं एक क्वेश्चन आपको बोलूंगा कि आप ये पढ़ लेना। देखिएगा, तीन क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको इसमें। एक क्वेश्चन ये पकड़ लेना, methods of price elasticity of demand, method of price elasticity of demand, मैं इसकी बात कर रहा हूं। अगर आप यहां देखेंगे तो एक तो ये क्वेश्चन और दूसरा आप ये और तीसरा ये, ठीक है, ये तीन क्वेश्चन मैं कह रहा हूं। आज 16 नवंबर है, ध्यान रखिएगा। ये तीन क्वेश्चन पे निशान लगा रहा हूं, पेपर में मुलाकात करेंगे पेपर के बाद कि इसमें से क्या आता है। ठीक है, ये तीन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप कुछ ज्यादा नहीं पढ़ पा रहे हैं, ठीक है, तो आप इन तीन क्वेश्चंस को आप जो है कर लेना। अब अगले क्वेश्चन है, ये question most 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 important, इसके बिना पेपर बनना, अगर ये चैप्टर आपके है और इसके बिना आपका पेपर बन जाए तो वो चैप्टर का होना बेकार है। ठीक है, तो अब आप यहां देखेंगे कि इस क्वेश्चन को आप तैयार कीजिएगा। Explain the following case with the help of the demand and supply curve. A situation is the excess labour supply. अभी मैंने बताया था एक्सेस लेबर कब हो जाता है, जब गवर्नमेंट मिनिमम वेजेस रेट को इक्विलिब्रियम वेजेस रेट से अब रख देती है तो वहां पर एक्सेस सप्लाई हो जाता है, वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। ठीक है, तो ये आप दो क्वेश्चंस को आप अच्छे से पकड़ करके चलेंगे। अब कंज्यूमर थ्योरी की मैं बात करूं, मैं यूटिलिटी की बात करूं, तो आपके पास में इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Explain the law of diminishing marginal utility, demand curve का derivation with the help of, ये देखिएगा, ये आपका एक जो है ना लास्ट का एक क्वेश्चन होता है आपके पेपर में, तो लास्ट के क्वेश्चन में आपको टिप्पणी करनी होती है, कमेंट करना पड़ता है, शॉर्ट नोट लिखने पड़ते हैं। तो शॉर्ट नोट में पांच छह चीजें होती हैं, उसमें किसी तीन पर शॉर्ट नोट लिखने होते हैं, तो शॉर्ट नोट में ये आएगा, समझिएगा। ठीक है, क्लियर है। और बात करते हैं हम यहाँ पर write short note on consumer surplus, आपका ये शॉर्ट नोट में इन दोनों में से एक गारंटीड आपके पेपर में आएगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझे?
तो पाँच पाँच फाइव फाइव मार्क्स का एक शॉर्ट होता है, तीन तो पंद्रह नंबर का आपका लास्ट का रहता है। तो ये दो में से एक तो गारंटीड है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब वो बच्चे जो वीडियो देख रहे हैं जो कि सोच रहे हैं कि पहले जैसे इकोनॉमिक्स है, अभी तक जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया है इसमें वो इकोनॉमिक वो क्वेश्चन तो है ही नहीं जो आपने पहले पढ़ा है। इस बात को आपको एग्री करना पड़ेगा। कहाँ है वहां पर डायमंड वाटर पैराडॉक्स, कहाँ है वहां पर कंज्यूमर सरप्लस, ठीक है, इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी कहाँ पढ़ लिया आपने, बताइए जरा मुझे, क्लियर है? आपने कहाँ पढ़ लिया why does government fix the maximum minimum price, ये चीजें कहाँ पढ़ लिया आपने, मिनिमम वेजेस रेट, आप बताइए ये आपने कहाँ पढ़ा है, बताइए। इलास्टिसिटी तो आपने पहले पढ़ा है। Would two parallel straight line the demand curves have the same elasticity of demand at a given price? भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं तो इसको ये लिखूंगा। Compare elasticity of demand at the point of the intersection. ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब बताइए कहाँ पढ़ा आपने ये पहले? भैया मैं पिछले बारह साल से पढ़ा रहा हूं, ग्यारहवीं बारहवीं, मैंने तो भैया आज तक ग्यारहवीं बारहवीं में ये सवाल देखा ही नहीं है। आप क्यों गलतफहमी पाल करके बैठे हैं? पेपर में आ ही यही रहे हैं जो कि आपने पहले पढ़ा ही नहीं है। आप वो पढ़ के चले जाओ डिमांड डिमांड, और आपको लगेगा कि आपने पूरी इकोनॉमिक्स पढ़ ली। डरा नहीं रहा हूं जी, सच्चाई है ये। सेमेस्टर फाइव अगले साल सेमेस्टर सिक्स आएगा तो आपका पूरा एक साल खराब हो जाएगा, क्योंकि आपको इसी सेमेस्टर सिक्स को देख, सेमेस्टर सिक्स में तो आप सेमेस्टर फाइव का बैक पेपर तो दे नहीं सकते। आप समझिए इस बात को, अगर कोई बैक आ गई तो क्या सेमेस्टर सिक्स में बैक तो होगा नहीं, क्योंकि अगले साल तो सेमेस्टर फोर सेमेस्टर सिक्स है अगला सेमेस्टर, और फोर और सिक्स है तो फोर वाले का बैक आप दे सकते हो, बट आप फाइव वाले का तो बैकअप बैक नहीं दे सकते हो ना। ये अगले बार जो फाइव आएगा तब तो वो अगले साल चला जाएगा, समझे? क्लियर है? तो एक साल पूरी तरीके से आप अपने जीवन में आज तक फेल नहीं हुए हो, लेकिन ये एक पेपर का बैक इस बार आपको फेल करवा देगा। तो इस बार आप बैक को बैक के नजर से मत देखिएगा, फेल के नजर से देखिएगा। अब बात करते हैं इंडिफरेंस कर्व में। What is an indifference curve, discuss the property of indifference curve. ये क्वेश्चन जनरली कई बार पेपर अगर आसान बनाना होता है तो इस क्वेश्चन को डाल देते हैं, ठीक है ना। What do you understand marginal rate of substitution, commodity X commodity, ये आपके पास में एक तो मार्ज, ये ना आपके पास में कहां पर शॉर्ट नोट में जो पांच नंबर का क्वेश्चन होता है उसमें से आईसी में से शॉर्ट नोट यहां से पूछ सकता है। ये आपका जो फाइव मार्क्स का होता है ना, आपका शॉर्ट नोट क्वेश्चन नंबर फाइव होता है, तो आपसे बोल सकता है भैया ड्रॉ कर दो, कोई भी तीन सिचुएशन दे देगा इसमें से, बोलेगा आईसी का बस ड्रॉ ड्रॉ कर दो, आप पांच नंबर आपको मिल जाएगा। तो ये आपको मैंने पढ़ा रखा है, ठीक है। अब derive the demand curve of a consumer from the price consumption curve. ये प्राइस डिमांड कर्व डेरिवेशन भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत अच्छा वेटेज भी रखता है आपका। और explain the substitution effect, income effect. जी Most most important question हो गया आपका, ठीक है ना। डिमांड कर्व का डेरिवेशन आपका आ सकता है प्राइस कंजम्पशन कर्व की हेल्प से। वो सिचुएशन होगा आपका गिफन गुड्स का, जहाँ पर डिमांड कर्व सप्लाई कर्व की तरह बनेगा। एक बात ध्यान रखिएगा, मैंने पढ़ाने वक्त नहीं बताया था ये आपको। Derivation of demand curve with the help of price consumption curve of Giffen goods, समझिएगा ये ट्विस्ट होगा पेपर में, ठीक है। अब गिफन गुड्स का कैसे बनता है मैंने बनाया वीडियो, जाके देखिए आप। Write short note on law of variable proportion, इस पर कभी पेपर आसान बनाना होता है तो ये डाल देते हैं, ठीक है ना। बट आपके पेपर में जो आएगा वो आएगा differentiate between the internal economics and external economics. और आपके पेपर में आप बात करते हैं, ये आपके पास में रिटर्न्स टू अ स्केल, इसके ऊपर आपके पेपर में आएगा, ये आएगा रिटर्न्स टू स्केल, जो कि मेरा अगला टॉपिक है। ये कल की क्लासेस में हम यही पढ़ेंगे। अभी तक तो देखिएगा, अभी तक जो भी चैप्टर नंबर सात तक चला है आपका, समझो सात तक, जहां तक मैं पढ़ा चुका हूं, हमारा सिलेबस कवर हो गया है। मानते हो या नहीं मानते हो कमेंट करके बताओ कि ये सात तक, ठीक है, हाँ लॉन्ग रन वाला। अब आप देखें जरा, आठवां कल मैं इसको पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, और ये आइसोक्वांट आपका कल चलेगा। तो ये दो क्वेश्चंस आपके यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनते हैं। और what is the effect on the change in the inputs price of the producer equilibrium, producer equilibrium अभी आप इसको पढ़ेंगे कॉस्ट के बाद, और आइसोक्वांट भी आप पढ़ लेंगे। और explain the firm's equilibrium with the help of the isoquant iso, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से पेपर में जरूर आएगा आपके। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए कहाँ पढ़ लिया आपने इलेवन ट्वेल्थ में। अब बात करते हैं हम रिवेन्यू की, तो यहाँ पर कुछ ये क्वेश्चंस आप देख लीजिएगा। अभी तो हम इसको करेंगे तो अच्छे समझाऊंगा, अभी आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर एवरेज कॉस्ट कर्व और ये आप शॉर्ट रन और लास्ट चैप्टर दसवां परफेक्ट कंपटीशन, तो इस तरीके से आप यहाँ पर इन क्वेश्चंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है जी, क्लियर है। तो ये कुछ हैं क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो लगभग लगभग आपके पास में चालीस से पचास सवाल जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट सवाल हैं, जैसा आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब समय जैसे जैसे आ रहा है वैसे वैसे कोशिश रहेगी आप जो है आपके पास सारे फोल्डर बने हुए हैं, चैप्टर वाइज पड़े हुए हैं, चैप्टर का नाम दे रखा है, आप जाइए उसके अंदर और उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आप पढ़ सकते हैं। फोल्डर चैप्टर के नाम की तरह बने हुए हैं। तो हमारे चैप्टर जो रहते हैं वो आप चैप्टर हमारे पास में रहते हैं कम। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे ही मैं ये आपके यूट्यूब पे वीडियो जाएगी तो आप अपने कोर्स को आप बाय कर लीजिए, कोर्स को ले लीजिए। कोर्स को लेने के बाद ये क्वेश्चंस आपके सामने कंटेंट तो रहेगा रहेगा, और इसका जो सॉल्यूशन, वीडियो सॉल्यूशन अच्छे समझ में आ जाएगा, सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन भी अगर आप पढ़ोगे तो।
ठीक है। ये अगर आपने सारे क्वेश्चन कर लिए तो आपके तो भैया अच्छा स्कोर हो जाएगा, 75 और 80% स्कोर हो जाएगा। लेकिन जैसे ही इस समय 20 दिन पहले भी अगर कोई बच्चा कोर्स ले रहा है और वो 40 सवाल को नहीं कर पाएगा, तो इस 40 सवाल को भी शॉर्ट करके मैं उसको इतना बता दूंगा कि वो बच्चा आसानी से 60% के आसपास वो अपना स्कोर कर पाए। अब पास करवाने की बात करूं तो पास तो मैं 15 क्वेश्चन में ही करवा सकता हूं, जो कि मैं आप लोगों से चर्चा करूंगा पेपर की छुट्टियों में। जब आ, इको की जो छुट्टियां आपको मिलेंगी तो उसमें मैं डिस्कशन करूंगा कि ये ये सवाल अगर नहीं किए तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। 90% के लिए क्या परसेंट के लिए जो पूरा मैंने सिलेबस आपको करवाया है उस पूरे सिलेबस में जाइए, उसमें सिर्फ यही क्वेश्चन नहीं पढ़ा है, इससे रिलेटेड बहुत सारे सवालों को मैंने पढ़ाया है, ठीक है। हिंदी में जो ही मैंने एक बुक्स अवेलेबल करवा दी है मार्केट में, ठीक है जी। तो थैंक यू बच्चों, थैंक यू सो मच। अच्छा हिंदी में, चलिए ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है ये मैं अब हिंदी में, ये मुझे बस आज का टाइम दीजिएगा, कल मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पीडीएफ हिंदी में डलवा दूंगा, ठीक है। हाँ जी, अगर आपको मास्टर करना है ना, सबसे पहले 50% अगर आपके नहीं आए तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, ग्रेजुएशन दोबारा करना। 50% चाहिए, चाहे बीएड वगैरह करो, चाहे आप एमबीए करो, ठीक है, क्लियर है। इवन मेरा मानना है कि जब आपका एमएनसीज में आप अप्लाई करते हो ना, एमएनसीज में, तो वहां पर भी कभी-कभी बहुत सारी एमएनसीज ऐसी जो 50% तो मिनिमम एलिजिबिलिटी रख देती है, ठीक है। और आप रेगुलर b.com करते हो तब भी आपको परसेंटेज चाहिए। बेटा हर एक वीडियो में इनके हर एक चैप्टर से रिलेटेड आंसर है। अगर आप चैप्टर नंबर 1 खोलोगे तो उसमें आपको पहला दूसरा क्वेश्चन दिख जाएगा। आप चैप्टर का नाम से आप कैसे देखोगे, आप ऐसे देखो, आप ऐसे देखो, चैप्टर का नाम है ना, जैसे मान लो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, मैंने इसमें 3 क्वेश्चन बताया है, तो चैप्टर के नाम से फोल्डर होगा आपके पास में, तो 1 2 और ये 3 सवाल आपको वहां मिल जाएंगे। और वीडियो में जाओ और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड देखो पहले में, दूसरे में, तीसरे में, बाकी जिसमें होगा मैं उसका स्टार ही बना दूंगा, ठीक है। मेरा मानना है इतना पैनिक होने की नीड बिल्कुल भी नहीं है। मेरा मानना है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिया मैंने आपको, ठीक है ना। आप क्या करो, आप टारगेट ऐसा बनाओ कि आप 2 दिन का समय दो अपने आप को, 2 दिन में एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है, दो दिन में एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ो। अब जैसे मान लो कि इसमें मैंने एक दो तीन, तीन सवाल लिखवाए, तो तीन सवाल लिखवाए तो एक दिन आप जो है दो सवाल कर लो और एक दिन आप एक क्वेश्चन कर लो और शाम को उन क्वेश्चनों को अपने हाथ से लिख करके देख लो एक बार। याद रट्टा मत मारना, समझो कि उसमें क्या पढ़ा है। मेरे वीडियो में मैंने इतना कुछ बोला हुआ है, मेरी बातों को सुन करके उसको अपनी लैंग्वेज में अगर आप इंग्लिश अच्छी तरीके से आप लिख डालेंगे, डायग्राम सही होना चाहिए, शेड्यूल सही होना चाहिए, उसको लिख डालेंगे उसी के नंबर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आप उसको लिख करके प्रैक्टिस कर लो। तो दो दिन में अगर आप चैप्टर अप्लाई करोगे तो बीस दिन में दस चैप्टर, दस चैप्टर का सिलेबस ही तो है आपका। अभी थोड़ी क्या हड़बड़ाना है आपको। दो दिन में मात्र एक चैप्टर तैयार करना है, तीन चार सवाल दो दिन में तैयार करना है आपको। आपके पास वीडियोस भी है। क्लियर है जी? हाँ जी ना, पूछिए। और एक चीज और अच्छे से समझिएगा, सबसे पहले मेरी जो क्लासेस है ना, कॉलेज की क्लासेस, ये समझ में आ गया सबको? एक बात समझिएगा, इस बार क्या हो रहा है कि रेगुलर बेसिस पे मैं दूसरी क्लासेस को मैंने इस पे रोका हुआ है और रेगुलर बेसिस पे मैं आपकी क्लासेस ले रहा हूं, जबकि क्लासेस थ्री डेज होती हैं और रेगुलर बेसिस पे क्लासेस लेने के बाद भी सिलेबस को हम एग्जाम टाइम पे लेके जा रहे हैं। इसका मतलब है ये गलती नेक्स्ट टाइम नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट टाइम जैसे ये पेपर मेरा दस तारीख को इकोनॉमिक्स का पेपर हो जाता है, मैं ग्यारह आपका सारे पेपर खत्म हो जाते हैं सेमेस्टर फाइव के, जो आखिरी पेपर होगा उसके नेक्स्ट डे से मैं अपना सिलेबस चालू कर दूंगा, वीक में तीन दिन, ताकि आप आराम आराम से मैं सिलेबस को कवर अच्छे से करवा पाऊँ, ढंग से आपका सिलेबस और अच्छे तरीके से हो पाए मैक्रो का। और अगर आप एग्जाम, अगर आप शुरुआत में आ जाते हैं तब भी आपकी फीस वही है, और पेपर से अगर आप चार दिन पहले आते हैं तब भी आपकी फीस वही है। तो पे वही करना है, तो आप शुरुआत में आकर के अपना एडमिशन लीजिएगा, जिससे कि आप शुरुआती से आप पढ़ पाएं। और आप आज के डेट पर या फिर आने वाले पेपर से दो दिन पहले जो बच्चा आएगा तो उसको हम क्या करेंगे, दो दिन में अड़तालीस घंटे बैठ करके लाइव क्लास तो लूंगा नहीं, पिछली क्लासेस ही वो लेगा, तो उसी पैसे में अगर वो थोड़ा पहले आ जाता तो फिर उसको क्लासेस आराम से वो कवर भी कर पाता। तो इस गलती से आप सीखिएगा। और यहाँ पर क्या करेंगे आप, आ, आपने आने वाले सेमेस्टर क्लासेस को आप एडवांस में लेकर के चलिएगा। कार्तिक डाउट है तो एक बार अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा।
सेम क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है। और मैं कल की क्लासेस के बाद आपसे एक क्वेश्चन पेपर डिस्कस करूंगा कि देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन आपके पेपर में आ रहे हैं, ठीक है ना। किसी साल का पेपर उठा के देखेंगे कि पेपर में क्या क्या पूछा है। तो सभी बच्चे, जैसे कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर है, जो अभी यूट्यूब के स्टूडेंट्स हैं अभी भी बिल्कुल मोहमाया में मत पड़ो और सीधा से सीधा आप क्या करें, अपने COURSE को लेकर के इसके सॉल्यूशन पे जाइए और इसकी वीडियो को देखिएगा। ऐसे पढ़ने से बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि अगर आप इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को याद करने बैठोगे तो मैं लिख के दे रहा हूँ, अगर आप आज याद कर लिए तो कल आप भूल जाओगे, पक्की बात है, क्योंकि लैंग्वेज ही ऐसी है। किसी बुक से पढ़ लीजिए आप, समझना पड़ेगा। डायग्राम का खेल है, डायग्राम समझ में आ गया तो आप उसको ही एक्सप्लेन करते करते आपके सारे पेजेस भर जाएंगे। तो डायग्राम को समझिएगा।